हाई फ्रेंद्स वेल्कम टू मैं चैनल रेस्लिंग बाच्छा मैं हूँ यश तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कौन से बड़े रॉल सुपर स्टार का करियर होने वाला है पहुँच चल्द खतम पर वो कहने से पहले एक बड़ी अब्डेट में आपको देना चाहता हूँ और वो यह है कि WWE सुपर स्टार्स आ गए है निव डेली इंडिया में जिंदर महाल, सिंग ब्रदर्स, साशा बैंक्स और एलेक्सा ब्लिस आए है आज बाकी के बड़े स्टार्स और आने बाकी है जो आज रात या कल सुपर आएंगे जिंदर महाल ने बहुत सारे इंटर्व्यूस दिये, इंडियन स्पोर्स एटलीट से मिले और बच्चों से मिले सिंग ब्रदर्स और साशा बैंक्स ने बड़े मज़े किये, साशा एकदम देसी गल लग रही थी सारी में कवीदा देवी ने उनको ड्रेस अप किया था और उन्हें ने भी अच्छा टाइम स्पेंड किया बाकी के सुपरस्टार्स के साथ अलेकस ब्लिस ने भी एक अच्छा ओसम इंटर्व्यू दिया और बाकी के सुपरस्टार्स के साथ अच्छा टाइम स्पेंड किया तो चलिए बात करते हैं उस RAW सुपरस्टार की जिनका करियर हो सकता है बहुत जल्द खतम और वो बड़े सुपरस्टार है वन हाफ अफ अफ दे WWE RAW टैक टीम चैंपियन शेमस जी हाँ आपने सही सुना शेमस का करियर बहुत बड़े खत्रे में है दोस्तो WWE ने कहा कि लास्ट विक शेमस RAW में नहीं थे क्योंकि वो Ireland अपने नेशन गए थे वो स्पाइनल स्टेनॉसिस इंजरी से गुजर रहे है जो बहुत प्रेशर डालती है स्पाइन पर ये लोवर बैक और नेक के रीजन में होती है दोस्तो और ये होने का रीजन है ज्यादा हिट्स लेना बैक पर यही स्पाइनल स्टेनॉसिस की वज़़े से लेजन्स जैसे एज और स्टोन को स्टीव उस्टिन को जल्दी रिटार्मेंट लेना पड़ा था शेमस अभी इसका ट्रीटमेंट कर रहे है और उनको डॉक्टर्स होपफुली जल्दी ठीक कर दे एक सीरियस करियर एंडिंग प्रॉब्लेम होने से पहले रो टैक्टिम चैंपियन्स दबार इवेंट्स में पर्फॉर्म तो कर रहे है पर ये शेमस के इंजरी जल से जल ठीक होनी ही चाहिए ताकि हम एक हेल्दी 100% फिट शेमस को देख सके दोस्तों कल बहुत बड़ा हिस्टॉरिक दिन है इंडिया के लिए एशा के लिए डबुड़वलुई परफॉर्म करनी वाली है न्यू डेल्ली में कल के बारे में जितने अप्डेट्स आएंगे हम आपको तुरन देते रहेंगे तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप कौसे सुपरस्टा को कल न्यू डेली में परफॉर्म करते देखने के लिए एक्साइटेड है और क्या आपको शेमस पसंद है तो गज्लिस प्लाइख एक्साइट और र